Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है आज की हमारी CURRENT AFFAIRS की क्लास में। My dear friends, ये होगी आपकी ट्वेल्थ ऑफ NOVEMBER की CURRENT AFFAIRS की क्लास। एंड आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारी KVS PRT MCQ series start हो चुकी है, जिसमें मॉर्निंग 9:30 आपकी साइंस की क्लास होती है। एंड अगर बात करें इवनिंग की तो इवनिंग 4:30 आपकी मैथ्स की क्लास रहती है। ठीक है, इन दोनों के जो टॉपिक्स हैं हम एक दिन पहले ही आपको टेलीग्राम पे बता देते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, आप फिलहाल में हमारे साथ जुड़े हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से उसको ज्वाइन कर सकते हैं। एंड दिस, uh, तैयारी या this preparation is only for the KVS PRT students. ये सिर्फ KVS PRT के स्टूडेंट्स के लिए है। बाकी अगर हम यहाँ पे सक्सेसफुल रहते हैं तो आने वाले टाइम में हम अदर एग्जाम्स में अदर एग्जाम्स की तैयारी भी जरूर कराएंगे। बहुत सारे बच्चे मुझे ctet के लिए अप्रोच करते हैं, but sorry my dear friend, जिस चीज़ में हम अच्छे हैं अभी हम वही करना चाहते हैं। उसके बाद रिजल्ट जो आएगा KVS PRT का वो बताएगा कि क्या हम आगे इस चीज़ में बढ़े या नहीं। ठीक है, बेवकूफ़ नहीं बनाना है अभी बच्चों का, सिंपल सी बात ये है। चलिए क्वेश्चन आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, केंद्र सरकार ने हाल ही में किसे अगले नौसेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है? Who has recently been appointed as the new Navy Chief by the central government? और ये आज आपका सुपरस्टार क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है और पहला ही क्वेश्चन जो है आपका सुपरस्टार है। और ये आपके vice admiral R Hari Kumar. Vice admiral R Hari Kumar को अगला नेवी चीफ नियुक्त किया गया है बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। देखिए, केंद्र सरकार ने वाइस एडमिरल आर हरि कुमार को अगले नौसेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है। वे वर्तमान में पश्चिमी नौसेना कमान के flag officer commanding in chief है। वे 30 NOVEMBER को अपना नया कार्यकाल संभालेंगे। वर्तमान नौसेना प्रमुख एडमिरल कबीर करमबीर सिंह 30 NOVEMBER 2021 को सेवा से रिटायर हो रहे हैं। तो अगर क्वेश्चन ये बने कि पहले कौन थे, तो वो थे आपके करमबीर सिंह जो 30 NOVEMBER को रिटायर होने वाले हैं, और उसके बाद वाइस एडमिरल आर हरि कुमार जो कि एडमिरल आर हरि कुमार हो जाएंगे, 30 NOVEMBER के बाद अपना कार्यभार संभालेंगे as a navy chief, as a new navy chief. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2। उससे पहले मैं बता दूं भाई, हमारा जो KVS का PRT target batch चल रहा है, अगर उसको ज्वाइन करना चाहते हैं, देखिए इसमें हमारी लाइव क्लासेस रहती हैं, ये वाली यूट्यूब पे होती हैं आपकी, वाईटी पे, यूट्यूब पे रहती है, जो हमने एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट की है। और उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको कंटेंट की समझ या कंटेंट पता होना बहुत ज़रूरी है, और वो भी टॉपिक वाइज। जो KVS का, KVS ने अपना, अ, प्रॉपर टॉपिक दिया, सिलेबस दिया हुआ है टॉपिक वाइज, वो उसका कंटेंट आपको बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। जब भी जो हम ये यूट्यूब पे अपनी एमसीक्यू सीरीज चला रहे हैं, ये आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी। It is like a test, it is like a mock test, जैसे आप मानो वैसे आप कर सकते हो। हमारे इसमें रिकॉर्डेड क्लासेस हैं, 322 रिकॉर्डेड क्लासेस डल चुकी हैं, बाकी एक दो टॉपिक्स बचे हुए हैं, कंप्यूटर क्लासेस बची हैं, वो भी जल्दी ही पूरी हो जाएगी।
95% तक आपका कोर्स कंप्लीट है। पहले इसका प्राइस जो था वो टू ट्रिपल नाइन था, अब हमने बढ़ा के थ्री फोर डबल नाइन कर दिया। उसके पीछे रीज़न यही कि फीडबैक बहुत अच्छा है बच्चों का और 1100 प्लस स्टूडेंट जो है हमारे कोर्स में जुड़ चुके हैं। हम नहीं चाहते हैं कि भीड़ जुड़े, हम चाहते हैं कि अब सीरियस बच्चे जो हैं वो हमारे साथ सिर्फ एनरोल करें। सो अगर आप चाहते हैं एनरोल करना तो हरी अप आप जुड़ सकते हैं, क्योंकि हम अब इसका प्राइस टाइम टू टाइम बढ़ाते रहेंगे और 1 दिसंबर 2021 से इसका प्राइस हो जाएगा थ्री ट्रिपल नाइन। ओके जी, so it is up to you if you want to come with us, because we are very happy with 1100 students. हम काफ़ी खुश हैं और उन पर हम मेहनत कर रहे हैं अलग से, उनके साथ गूगल मीट भी करते हैं, मोटिवेशनल टॉक्स भी करते हैं, उन्हें आगे का बताते भी कैसे करना है, कंटेंट वो बच्चे कर ही रहे हैं। और ये जो आपकी KVS MCQ series है, ये स्पेशली हमने उन्हीं बच्चों के लिए चलाई है क्योंकि उनका कंटेंट हम करा चुके हैं और साथ साथ में उनका एक तरह से रिवीजन चल रहा है। So if you want to come you most welcome. चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2। भारत सरकार ने यंग इनोवेटर्स के लिए किस तारीख को मेंटरशिप प्रोग्राम लॉन्च किया था? On which date the government of India has launched mentorship programme for young innovators? और ये किया गया था आपका 8 NOVEMBER 2021 को, ठीक है। अब जो बीती 8 NOVEMBER है उसमें यंग इनोवेटर्स के लिए एक मेंटरशिप प्रोग्राम रखा गया था भारत सरकार की तरफ से। भारत की स्वतंत्रता के पचहत्तर वर्ष, पिछहत्तरवें वर्ष को चिन्हित करने के लिए केंद्र सरकार ने यंग इनोवेटर्स के लिए मेंटरशिप प्रोग्राम शुरू किया था, शुरू किया है। भारत सरकार के केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने 8 NOVEMBER 2021 को पहली बार इस मेंटरशिप प्रोग्राम की शुरुआत की है। यह कार्यक्रम एक अखिल भारतीय योजना के तौर पर शुरू किया गया है जिसमें जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा समर्थित हर जिले में स्टार कॉलेज की परिकल्पना की गई है। यह परामर्श, अ, कार्यक्रम भारत में वैज्ञानिक अनुसंधान और नवाचार प्रयासों को मजबूत करने करके जनता के बीच वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा देने में मदद करेगा। यह कार्यक्रम नेटवर्किंग, आउटरीचिंग और हैंड होल्डिंग की अवधारणा की दिशा में मदद भी करेगा। तो सिंपल सा याद रखना है आपको कि यंग इनोवेटर्स के लिए एक मेंटरशिप प्रोग्राम जो है भारत सरकार ने शुरू किया था और वो रखा गया था आपका 8 NOVEMBER 2021 को। क्वेश्चन नंबर 3, भारतीय नौसेना को प्रोजेक्ट 75 यानी कि प्रोजेक्ट 75 के तहत चौथी स्कॉर्पियन पनडुब्बी सौंपी गई है, उसका नाम निम्न में से क्या है? ये भी आज का सुपरस्टार क्वेश्चन है। एक पहला था और ये आपका दूसरा सुपरस्टार क्वेश्चन, ठीक है, दोनों ही नौसेना से जुड़े हुए हैं। What is the name of the fourth Scorpion submarine handed over to the Indian Navy under project 75? और ये है वेला, ठीक है, ठीक है। ये जो आपका प्रोजेक्ट 75 है ये भी इंडियन गवर्नमेंट ही चलाती है और वही बना के भारत निर्मित ही है, वही बना के चौथी पनडुब्बी जो है, अ, स्कॉर्पियन पनडुब्बी जो है उन्होंने नौसेना को सौंप दी है। उसका नाम क्या है? उसका नाम है वेला। भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट 75 के तहत चौथी पनडुब्बी वेला सौंपी गई है। प्रोजेक्ट 75 में स्कॉर्पियन क्लास की 6 पनडुब्बियां शामिल हैं। ये सभी पनडुब्बी मेड इन इंडिया है। अब तक जितनी भी पनडुब्बियां इस प्रोजेक्ट के तहत बनी हैं उन्हें Mazagon dock ship builders limited Mumbai में बनाया गया है। इसका फ्रांस के मसर्स नेवल ग्रुप के साथ समझौता है। वेला पनडुब्बी को बनाने की शुरुआत 6 मई 2019 में हुई थी। इसके बाद इसके बंदरगाह और समुद्र के अंदर जुड़े ट्रायल, जिसमें हथियार और सेंसर का ट्रायल भी शामिल था, वो हो चुका है। तो ध्यान रखना है आपको, चौथी पनडुब्बी जो नौसेना को सौंपी गई है प्रोजेक्ट 75 के तहत, वो है आपकी Vela. Question number four, and again a very important question, superstar question again. ये देखिए बहुत ईजी भी है, पता होगा आप सबको, लेकिन इंपॉर्टेंट भी बहुत है, because we all want to be a teacher. तो आपको पता होना चाहिए कि राष्ट्रीय शिक्षा दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है और किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है। National education day is celebrated on which of the following day, और ये हम हर साल मनाते हैं 11 NOVEMBER को, ठीक है। कल ही हमने सेलिब्रेट किया है आपका नेशनल एजुकेशन डे। और ये आपको बता दूं, आ, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो हमारे देश के पहले शिक्षा मंत्री थे, उनकी जयंती के रूप में ये मनाया जाता है। हर साल 11 NOVEMBER को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस यानी कि नेशनल एजुकेशन डे मनाया जाता है। यह दिवस भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे। उस समय शिक्षा मंत्रालय, मानव संसाधन मंत्रालय एक ही था। अबुल कलाम गुलाम मुहिद्दीन को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के नाम से जाना जाता था। सिंपल सा याद रखना है आपको, नेशनल एजुकेशन डे, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाते हैं हम? 11 NOVEMBER को मनाते हैं हर साल। और किन की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जो हमारे देश के पहले शिक्षा मंत्री थे। क्वेश्चन नंबर 5, केंद्र सरकार ने 15 NOVEMBER को बिरसा मुंडा की जयंती को निम्न में से किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? Again a very important question. आज के क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, मैं बता रहा हूँ, नोट्स में अच्छे से लिख लेना। ये भी पूरा आपका प्रॉपर सुपरस्टार क्वेश्चन है। The central government has announced to celebrate the birth anniversary of Birsa Munda on fifth fifteen NOVEMBER as which of the following day. और ये जनजातीय गौरव दिवस, ठीक है, ट्राइबल प्राइड डे के रूप में जो है मनाने की घोषणा की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 15 NOVEMBER को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में घोषित करने को मंजूरी दे दी है। यह दिन वीर आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी की स्मृति को समर्पित, समर्पित है, ताकि आने वाली पीढ़ियां देश के प्रति उनके बलिदानों के बारे में जान सके। झारखंड में बिरसा मुंडे को भगवान का दर्जा प्राप्त है। इन्हें न केवल जनजातीय लोग बल्कि झारखंड के दूसरे समाज के लोग भी नायक के तौर पर देखते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 15 NOVEMBER को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने की मंजूरी दे दी है। Question number 6, global drug, global drug policy index 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? What is the rank of India in the global drug policy index? और इसमें मिला है जी 18वां में, ठीक है, यहाँ पे कम मिला हुआ है। ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स में हम कम है। वैसे अगर पॉल्यूशन की बात करें या साफ सफाई की बात करें तो हम बहुत पीछे रहते हैं। हाल ही में होम रिडक्शन कंस्ट्यूम द्वारा ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स का उद्घाटन संस्करण जारी किया गया है। तीस देशों में भारत का स्थान अठारहवां है। इसका कुल स्कोर छियालीस बटा सौ है। इस रिडक्शन नेटवर्क का एक वैश्विक कॉस्टूमियम, यार हिंदी में पढ़े नहीं जाते हैं, पता नहीं क्या लिखा तो इंग्लिश होता भी पता लग जाता है। इंग्लिश के वर्ड जब हिंदी में लिखते हैं ना बड़े कठिन हो जाते हैं पढ़ने। जिसका लक्ष्य वैश्विक रूप से वॉर ऑन ड्रग्स को चुनौती देना है, नुकसान कम करने वाली सेवाओं तक पहुंच बढ़ाना और नुकसान में कमी के लिए संसाधनों को बढ़ाने की वकालत करना है। ठीक है, तो आपको सिंपल सा यह रखना है कि ग्लोबल ड्रग्स पॉलिसी इंडेक्स में भारत का क्या स्थान रहा है, तीस देशों में अट्ठारहवां स्थान रहा है। Question number next, question number seven, हाल ही में किस राज्य सरकार ने निर्माण कार्यों में लगे श्रमिकों को सहायता के लिए श्रमिक मित्र योजना शुरू की है? Recently which state government has started Shramik Mitra scheme to help the workers engaged in construction work. ये स्टार क्वेश्चन आ जाता है आपका, क्योंकि योजना आ गई और मैं योजना हमेशा कहता हूँ, योजना एक हमेशा स्टार क्वेश्चन होती है और ये दिल्ली में शुरू किया गया है। ठीक है, ये स्कीम, ये योजना जो है दिल्ली में शुरू की गई है दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल द्वारा। दिल्ली सरकार ने निर्माण कार्यों में लगे श्रमिकों की सहायता के लिए हाल ही में श्रमिक मित्र योजना शुरू की है। यह योजना सुनिश्चित करेगी कि सरकार के विभिन्न कार्यक्रमों का लाभ राष्ट्रीय राजधानी में निर्माण श्रमिकों तक पहुंचे। तथ्य है कि श्रमिकों के लाभ के लिए सरकार द्वारा कई योजनाएं विकसित की जाती हैं, लेकिन अधिकांश श्रमिकों को इनके विषय में ज्ञान ही नहीं होता। ऐसे में इस कार्यक्रम का उद्देश्य श्रमिकों को ज्ञान इन योजनाओं के लाभों को अवगत कराना है। सो कहाँ आपकी श्रमिक मित्र योजना कहाँ शुरू की गई है? दिल्ली में शुरू की गई है। Question number next, question number eight, निम्न में से किस राज्य ने ऊर्जा दक्षता सूचांक 2020 में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? Which of the following state has top the energy efficiency index 2020? और ये है जी आपका कर्नाटका। ठीक है, ये इंडिया की बात कर रहे हैं। इंडिया में किसने टॉप किया है आपका एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स में 2020 में? कर्नाटका ने। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय और ऊर्जा दक्षता ब्यूरो द्वारा जारी राज्य ऊर्जा दक्षता सूचांक 2020 में राजस्थान दूसरे स्थान पर रहा है और कर्नाटका आपका पहले स्थान पर रहा है। सूची में कर्नाटका पहले स्थान पर है। राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम के अध्यक्ष एवं प्रबंधन निदेशक डॉक्टर सुबोध अग्रवाल ने एक बयान में बताया है कि राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2020 के लिए भारत सरकार द्वारा देश के समस्त राज्यों को चार श्रेणियों में बांटा गया था। राज्य ने इकसठ अंक दर्ज किए हैं। आपको बता दें कि इस सूची में हरियाणा तीसरे नंबर पे, यानी कि कर्नाटका जो है आपका फर्स्ट है, राजस्थान दूसरे पे और हरियाणा इस रैंक, इस इंडेक्स में आपका तीसरे स्थान पर रहा है। क्वेश्चन नंबर नाइन, आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने राज्य का स्थापना दिवस एक NOVEMBER की बजाय कब मनाने की घोषणा की है? Again a very important question, superstar question, चौथा सुपरस्टार क्वेश्चन है आज का। Tamil Nadu chief minister M K Stalin announce to celebrate the state's foundation day instead of फर्स्ट NOVEMBER, यानी कि एक NOVEMBER की जगह पे अब किस दिन मनाया जाएगा? ये मनाया जाएगा आपका 18 जुलाई। जो आपका तमिलनाडु का स्थापना दिवस था यानी कि फाउंडेशनल डे था, वो आपका अभी तक एक NOVEMBER को मनाया जाता था, लेकिन अब आपका 18 जुलाई को मनाया जाएगा। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने राज्य का स्थापना दिवस एक NOVEMBER की बजाय 18 जुलाई को मनाने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री स्टालिन ने कहा है कि 1 NOVEMBER 1956 को देश में राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन किया गया था, जिसके बाद आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरला के कुछ हिस्सों को तत्कालीन मद्रास राज्य से निकाल अलग कर दिया गया था। उन्होंने कहा है कि पिछली सरकार ने 2019 में 1 NOVEMBER को तमिलनाडु दिवस के रूप में घोषित किया था। उन्होंने एक बयान में बताया कि हालांकि राजनीतिक दलों, तमिल विद्वानों, कार्यकर्ताओं और संगठनों समेत अन्य इस बात पर जोर दे रहे थे कि 1 NOVEMBER सिर्फ सीमा संघर्ष का प्रतीक है और इस दिन को तमिलनाडु दिवस के रूप में मनाना उचित नहीं है। तो किस दिन मनाया जाएगा जी? अब 18 जुलाई को मनाया जाएगा। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन ऑफ टुडे, अमेरिकी सीनेट, जो अमेरिका की संसद है, ने राष्ट्रीय औषधि नियंत्रण नीति के निदेशक की जिम्मेदारी किसे सौंपी? देखिए अमेरिका के संसद में जो भी होता है, सीनेट में जो भी होता है, वो आपको क्यों बताए जाते हैं क्वेश्चंस? क्योंकि ये भारतीय मूल के लोगों को जब भी कोई जिम्मेदारी मिलती है या वो भारत से जुड़े हुए होते हैं, तो वही क्वेश्चन मैं आपको कराता हूँ sir. Who has been assigned the responsibility of the Director of National Drug Control Policy by the UNIS, by the US Senate? और ये आपके राहुल गुप्ता, ठीक है, ध्यान रखना है, राहुल गुप्ता को Director of National Drug Control Policy बनाया गया by US Senate. Okay, important question है, अच्छा क्वेश्चन है, स्टार क्वेश्चन है। भारतीय अमेरिकी राहुल गुप्ता को अमेरिकी सीनेट ने राष्ट्रीय औषधि नियंत्रण नीति के निदेशक की जिम्मेदारी सौंपी है। Rahul Gupta White House Office of National Drug Control Policy का नेतृत्व करने वाले पहले डॉक्टर बन गए हैं। Rahul Georgetown University School of Medicine में मेडिसिन विभाग में क्लिनिकल प्रोफेसर रह चुके हैं। साथ ही वेस्ट वर्जीनिया यूनिवर्सिटी में स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ में स्वास्थ्य नीति प्रबंधन और नेतृत्व विभाग में सहायक प्रोफेसर की भूमिका निभा चुके हैं। उन्होंने Harvard T H Chan School of Public Health में विजिटिंग फैकल्टी के तौर पर भी काम किया है और अब राहुल गुप्ता को अमेरिकी सीनेट द्वारा राष्ट्रीय औषधि नियंत्रण नीति के निदेशक के तौर पर नियुक्त किया गया है, जिम्मेदारी सौंपी गई है। These are the top 10 questions for today. I hope you like it and my dear friends, please, मैं हमेशा कहता हूं कि सपने ज़रूर ज़रूर देखो और उन सपनों को ना खुली आंखों से देखो और उन सपनों को अपने सामने रखो, ठीक है ना, अपने सामने रखो। दिन में कम से कम 10 बार आपको आपके सपने दिखने चाहिए, वो याद दिलाने चाहिए कि हाँ मैं कहीं कमी कर रहा हूँ और अगर ऐसा है तो ये जो सपना मैंने देखा है ये मुझसे दूर चला जाएगा, ठीक है। तो सपनों को देखिए और उन सपनों को जिए, तो बस यही मैं कह सकता हूँ। और बाकी जो स्मार्ट हैं वो कर रहे हैं, वो तैयारी कर रहे हैं, और जो ओवर स्मार्ट हैं वो इस बार सभी पीछे रह जाएंगे, क्योंकि कंपटीशन का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, ठीक है। So that's it for today. And अब 9:30 आपकी साइंस की क्लास रहेगी, सैटरडे संडे CURRENT AFFAIRS की क्लास नहीं रहेगी। अब CURRENT AFFAIRS की क्लास आपकी मंडे आएगी। जो हमारी सीरीज चल रही है ये सीरीज आपकी मंडे टू फ्राइडे चलेगी। सैटरडे को हम एक हमेशा एक नया आपके लिए एक वीडियो लाया करेंगे जो मॉर्निंग 9:30 ही सत्यम सर के साथ आएगी, जिसमें हम सब्जेक्ट वाइज बताएंगे आपको कि कैसे पढ़ना है। तो इस सैटरडे कल जो है आपको बताया जाएगा कि आप साइंस की तैयारी खुद कैसे कर सकते हैं, या आ, अगर आप हमारे कोर्स से भी जुड़े हुए हैं तो और चीज़ें उसमें ऐड ऑन कैसे कर सकते हैं, मतलब केवीएस के लिए साइंस की, KVS PRT के लिए साइंस की तैयारी कैसे की जाए, वो आपका ये वाला सेशन रहेगा। और ऐसे ही हर सैटरडे हम एक सेशन रखा करेंगे एंड संडे मोस्ट प्रोबेबली कोई ना कोई एक टेस्ट जरूर हुआ करेगा, दिन कोई भी खाली नहीं रहेगा, ठीक है। चलिए, it's high time to study and best of luck, God bless you. बहुत सारा प्यार, बहुत सारी पॉजिटिविटी, और इसी तरीके से आप आगे बढ़ते रहिए। Bye everyone, God bless you, take care.